पचास वर्षोर से भी अधिक समय से किसी भारतिय प्रधानमंत्री की ये पहली गोयाना की आत्रा होगी ये तीन मुल्क कहां में तो आपको अंदाजा होगा कि भारत की जो लिडर्शिप है वो कितना ज्यादा डिफरेंट सोचती है डिफरेंट कनेक्शन्स हैं आप देखें कि ब्राजील सौथ अमेरिका के अंदर है ग्याना जो है ये डाट इस सम्वेर जिसको आप कहलें कि इन सौथ अमेरिका जो है नौर्थ अट्लांटिक कोस्ट के उपर ठीक है तैसरा नाइजेरिया पर आप आज है वही नाइजेरिया जो है इस अ कम्प्लीटली डिफर्न वर्ड रंदर मोधी का कहना है कि ये नए भारत की तारीखी फता का दिन है दो सो से अधिक भारती कंपिनियों ने नाइजेरिया में 27 बिलियन डॉलर से अधिक का निवईश किया है भारत और नाइजेरिया के बीच मजबूत विकास सहयोग संबंध भी है वहीं गुयाना की बात करे तो लगभग 40 फीसदी अबादी भारती मोलकी है जने इंडो गया को समझते हैं और अगर हैं समझने वाले तो वो दर्द दिल और वो नियत क्यों नहीं रखते कि इसको दुरूस तो तौर पर इस्तवार किया जाए यह हमारी सबसे बड़ी कमज़ूरी है रहते हैं कि बस खत्म होने को है हर चीज और आप बिलकुल बेकारी बन जाएंगे 25 को रोग तो आप ने दो कॉंटिनेंट्स कवर की हैं सो यह जो दोरे हैं मैंने कभी इस तरह के दोरे कभी किसी पाकसानी लीडर को करते नहीं देखा ब्राजील तो है यह जाते ही नहीं शा पोस पासे नहीं जाना तो मेरा ख्याल है कि मैश्यत ही हमारा सबसे बड़ा चैलेंग और दहाने पर तबाह तबाही के दहाने पर हम खड़ देखें वह सकता कोई नहीं को लाजिक हो I don't know बट नाइजेरिया जो है इसल्फ वेस्ट अफरीका के अंदर तो नरीदरा मोनी की अब रीच देखें कि उसने का मैं इंडिया से जा रहा हूं तो मैं रास्ते में नाइजेरिया रूकूंगा भी फिर देन मैं फिर सौथ अटलांटिक पर चाल पड़ूँगा ठीक है एंड ब्राजील पहुंगा एंड देन ब्राजील से फिर मैं नौर्थ अटलांटिक में आजाओंगा तो मतलब इस इस हो देया थिंकिंग बंगलादेश में इतना महारत किस तरह से अपनी टेक्स्टाइल इंडिस्ट्री को ग्रो कर रहे हैं अब यह देखें और यह सारे के सारे जो अलाके हैं अगर आप देखें वेस्ट अफरीका के अंदर एक इंपॉर्टन प कर लिए इनके साथ ठीक है मैं अक्सर यह जब हम बात करते हैं ना देखें इंडिया को यह एड्वांटेज है कि एक तो वह कहते हैं जी मारे इस्टॉरिकल कनेक्शन हैं मैं मैं जिस नाइजेरिया की बात करता हूं मैं जो ब्राजील वो जा रहे हैं जी टॉंटी के उपर इस प्रफ मिलादा बात करता हूं जी हमारे तालुकात तो इंडिपेंडेंट्स हैं हम तो उस दोर से हैं हमारा जी हम कॉमन वेल्थ में मुझूद हैं यूए में मुझूद थे हम नॉन आलाइन मोवमेंटिक अंदर भी मुझूद थे विद नाइजेरिया और इंडिया नि तो आरव डॉलर है ठीक है जी और इंडिया जो है वन अफ द लार्जस इंपोर्टर है नाइजेरियन क्रूड ओल का 20 पॉट्सन नाइजेरियन ओल जो है वो इंडिया एक्सपोर्ट होता है अब आप इमेजन कर लें पाकिस्तान नहीं ते किते जाना है यार सिर्फ डिवर्सिफिकेशन चेक करें दिर इस नो कंट्री ऑन अर्थ जहां पे इंडियन नहीं बैठे हो ऑफ इंडिया जो है वो क्रूड ऑइल एंड लिकवर्ड नैच्रल गैस जो है वो सप्लाइब करता है इंडिया को देन आप आ जाएं इसकी डिवेल्मेंट कॉपरेशन उसमें भी वह काफी लगया हुए टिक्नॉलोजी ट्रांसफर में इंडिया जो है वो टिक्नॉलोजी स्पोर्ट करता है फिर वो कहते हैं जी कि हमारे तो तालुकात बड़े जो है ना वो पुराने हैं स्टूरंट्स बहुत जाद हैं नाइज इंडियन जिनुवर्स्टीज में आते हैं सो यह आप इस लेवल से देखें अब आजें आप अगर सिर्फ देखें नरिंद्रा मोदी की जो अप्रोच जी टूंटी की देखें बाद में मैं दूसरा वो औरना की डिसक्स करता हूं अब यह देखें कि यह जी टूंटी की वो जो जहा रहे हैं लास्ट इयर इंडिया ने जी टूंटी होस्ट की थी अब इंडिया जो है अगेन डाट इस नेकिंग अ बिग थिंग ठीक है जी अब सुनने में आ रहा है कि शी जिंग्पिंग भी पहुंचें शी जिंग्पिंग पिरू पहुंचें होएं बाइद वे जो बाइडन भी आ रहे हैं वहां पे रियो डि फिर्टन थी ठीक है उन्होंने उससे काफी ज्यादा जो है ना वो अपने ग्लोबल स्टेज पे अपनी मार्केटिंग इंडिया ने की टका के मार्केटिंग की और अमेरिकन ने इस वकर टका के सपोर्ट किया अब देखते हैं वैसे जस्टन टूडों ने भी वहां आना आत मैंने काया कि इतना ज्यादा इंडिया और चाइना कटे है ना असे ग्रेट पार्स आज बोद रीजिनल पार्स मतलब अमेरिकन सो यह समझते हैं कि चाइना इस जिंगल मोस्ट नैशनल सेक्यूरिटी चैलेंज इन एक्स 10-20-30 येर्स तूदी अमेरिकन इतना वड़ा थ्रे करते हैं या नहीं करते ठीक है जी क्योंकि वहां पे जो रश्या की थी वो भी एंड टाइम पर पता चला था पहले नहीं था पता लेकिन ये जरूर पता था कि मुलाकात होगी तो वन एर्थ वन फैमिली वन फ्यूचर का नारभ इन मोदी ने वहां लगा देना ठीक है जी मतलब आप ये देखें कि नरिंद्रा मोदी जो है उनकी सिर्फ ये ये देखें कि किन किन मुलकों में वो जाते हैं किन किन दुनिया किस किस दुनिया के साथ वो इंगेज करते हैं और जैसे कहेंगे ना कि उनको अपना एक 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 और उनने अपना औरा डिवेलप किया तो आफ्रीका हो या लेटन अमेरिका हो इंडिया समझता है कि हर इंपोर्टेंट मुलक जो है सौथ अमेरिका का हमें वहां जाना चाहिए दोस्तों आफका Fast Knowledge Factor में स्वागत है दोस्तों पीम नरिंदर मोदी तीन देसों की पांस दिवसी यात्रा के लिए रवाना हो गए हैं इस दौरान 16 नमबर से 21 नमबर तर पीम मोदी तीन देसों की यात्रा पर रहेंगे पीम मोदी ने इस दौरान बराजील गुआना और कि औरते जारी बयान के अनुसार 17 वर्सों में भारत के प्रदान मंत्री की नाजीरिया की पहली यात्रा होगी बयान में कहा गया है कि यात्रा के दौरान प्रदान मंत्री भारत और नाजीरिया के बीच रड़नी तीक साज़ेदारी की समीचा करेंगे तथा साथ ही दूइपच्छी समंदों को बढ़ाने के आउसरों पर भी चर्चा करेंगे इसके बाद 19-21 नुमंबर तक गुआना की राच्की यात्रा पर रहेंगे गुआना की यात्रा 1968 के बाद बारत के प्रदान मंत्री की पहली यात्रा होगी